तो चलिए गाइज़, मैं सबसे पहले आपको APIs का बता देता हूँ। APIs हमारी एप्लीकेशन प्रोग्राम इंटरफेस होती है। जैसे कि इस डेफिनेशन से कुछ भी क्लियर नहीं होता, मेरे को भी स्टार्टिंग में कुछ क्लियर नहीं होता था, तो मैं आपको मोर इलेबोरेट करके बता देता हूँ कि हमारी APIs basically होती क्या है। APIs देखिए, हमारे जो APIs पे काम करता है या API का जो भी काम होता है वो रिलेट होता है बैकएंड से। जो भी हमारे APIs होते हैं वो बैकएंड डेवलपर बनाता है, चाहे वो Node.js में हो या PHP में हो या जावा में हो या पाइथन में हो, एनी अदर बैकएंड लैंग्वेज में बैकएंड डेवलपर APIs बनाता है। APIs का बेसिकली काम क्या होता है कि सर्वर से डेटा फेच करना। तो यहाँ पे हम आपने कई बार सुना होगा कि front end developer, back end developer. Back end developer का मैंने आपको बता दिया कि जो APIs create करता है वो सर्वर से डेटा फेच करता है, जिसके थ्रू सर्वर से डेटा फेच करता है। तो फ्रंट एंड डेवलपर क्या होता है कि वो सिर्फ जैसे अगर हम फ्रंट एंड के डिज़ाइन के पर्सपेक्टिव से देखें तो फ्रंट एंड क्या करता है, सबसे पहले अपना डिज़ाइन क्रिएट करता है और साथ में उस डिज़ाइन पे जो भी हमें डेटा शो हो रहा होता है, जो डायनेमिकली डेटा होता है, जो बार बार चेंज होता रहता है या कुछ नया डेटा ऐड किया या डिलीट किया, वो हम फ्रंट एंड पे नहीं रख सकते। बेसिकली रख सकते हैं वो असिंक स्टोरेज वगैरह में, अगर आपकी लार्ज एप्लीकेशन नहीं है। अगर आपके लार्ज एप्लीकेशन है जहां APIs के थ्रू डेटा मैनेज हो रहा है तो उस केस में हमें बैक एंड डेवलपर की ज़रूरत पड़ती है। वो क्या करता है कि हमें APIs बना के देता है जिसके थ्रू हम बैक एंड सर्वर से डेटा फेच कर सकते हैं, उसको ऐड कर सकते हैं, सर्वर पे डेटा अपलोड कर सकते हैं, सर्वर पे डेटा अपडेट करा सकते हैं और सर्वर से डेटा डिलीट भी कर सकते हैं थ्रू APIs जो बनाकर देता है बैक एंड डेवलपर। तो API का बेसिकली काम क्या होता है कि वो एज ए middleware काम करती है फ्रंट एंड और बैक एंड सर्वर के बीच में। तो API क्या करती है, अगर हमने किसी को रिक्वेस्ट किया, लाइक अगर से रियल एग्जांपल में देखें, अगर हमारे रेस्टोरेंट में कोई वेटर है, हम उसको ऑर्डर देते हैं कि आप हमें 1 ग्लास वाटर ला के दे, तो यहाँ पे क्या करता है कि वाटर हमारी API है जिसको हमने रिक्वेस्ट की और वो रिक्वेस्ट जाके अपने जो भी मैनेजर या उसकी स्टोर बकेट होगी वहाँ से वाटर बॉटल लेके लाकर हमें देगा। तो यहाँ पे आप एज वेटर को API समझ सकते हैं। तो बेसिकली यही हमारी APIs होती है। हमें इतना नहीं APIs कैसे काम कर रही है ये कैसे बनती है, इस पे इतना फोकस करने की ज़रूरत नहीं है, बट आपको पता होना चाहिए कि APIs basically कैसे काम करती है। तो चलिए अब मैं आपको APIs implementation भी बता देता हूँ कि हम react native में API implementation कैसे करते हैं। तो चलिए सबसे पहले मैं आपको यहाँ पे देखिए इन्होंने फेक, क्योंकि APIs मैंने आपको बताया था कि सर्वर पे डेटा पड़ा होता है, वहाँ से हम फेच करते हैं। तो अगर या तो हम लोकल डेटाबेस सेटअप कर सकते थे, बट मेरे को इतनी नॉलेज नहीं है बैकएंड की। तो यहाँ पे हमारे पास कुछ फ्री APIs का एक्सेस है जिनका हम यूज़ करके बेसिक आइडिया लेंगे कि हम react native में कैसे इसको यूज़ करते हैं। इसका लिंक मैं आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड कर दूँगा। तो चलिए सबसे पहले इन्होंने हम क्या करते हैं कि टू do list को इन्होंने एक API दे रखी है, ये वाली। इसको हम यहाँ पे, ये गेट की API है, गेट की API हमारी ब्राउज़र में हिट हो जाती है। तो ये देखिए यहाँ पे इसका API का रिस्पॉन्स आएगा। तो इसी को मैं क्या करता हूँ, एज it is इसको कॉपी कर लेता हूँ और अपने कोड में रख लेता हूँ। तो ऑटोमेटिकली अगर हमें कोई भी फंक्शन रन करना होता है तो हम उसे यूज़ इफेक्ट में लिखते हैं, यूज़ इफेक्ट, और उस कोड को मैंने यहाँ पे कर दिया पेस्ट। अभी मैं सिर्फ आपको इसको रन करके बता रहा हूँ कि हमारी APIs कैसे हिट होती है। देखिए हमारी APIs hit हुई और इससे रिस्पॉन्स आया। तो हम बेसिकली क्या करते हैं कि ये चीज़ें यहाँ पे करने के बजाय अपनी API action के थ्रू कॉल करवाते हैं, जो कि हमारे redux में हम अपने एक्शन को क्रिएट करेंगे। तो सबसे पहले हमें एक पोस्ट नहीं, हमें 1000 या जितनी भी पोस्ट है सारी पोस्ट चाहिए होगी। मैं इसको सेव करता हूँ। ये देखिए इसमें 200 पोस्ट है। तो हम इसको फ्लैट लिस्ट में रेंडर करेंगे। उससे पहले हम क्या करते हैं, redux के थ्रू API hit कराएंगे। और सबसे बेस्ट वे क्या होता है, एक थर्ड पार्टी लाइब्रेरी है NPM Axios, इसके थ्रू API hit करने से ये मोर रिलायबल लाइब्रेरी है जो मोस्ट यूज़ होती है API hit करने में। तो एक्सियोस के थ्रू हम API कैसे हिट करते हैं ये भी देखेंगे। तो axios.get, इसमें हम क्या करेंगे, अपने URL को पास कर देंगे और then इसमें हमें इसका रिस्पॉन्स मिल जाएगा। रिस्पॉन्स, इसको मैं क्या करता हूँ, फेच मेथड को रिमूव कर देता हूँ। इसको अब हमने सेव किया, ये देखिए इसका रिस्पॉन्स मिल गया। इसमें स्टेटस 200 आया, हम चेक भी लगा सकते हैं और हेडर बाय डिफ़ॉल्ट जो इसमें गया और डेटा में हमारा जो डेटा था वो हमें मिल चुका है। तो अब हम इसको क्या करेंगे, इसको एक्शन में लिखेंगे और बटन के क्लिक पे या ऑन लोड पे उस डेटा को फेच करेंगे। तो अब हम चलते हैं, जैसे हमने एक्शन बनाएंगे पोस्ट्स नाम से, post.js, उस कोड को यहाँ पे कर लेते हैं अभी क्लिक कमेंट और डिक्रीमेंट में जाएंगे, इसको कर लेंगे कॉपी और यहाँ पे कर देंगे पेस्ट।
देखिए अगर आपको वो reducer में डेटा सेव कराना है तो आपको डिस्पैच करना होगा, वरना उसकी ज़रूरत नहीं है। अगर आप उसी स्क्रीन पे उस डेटा को चाहते हैं, अगर वो सेम डेटा आपकी मल्टीपल स्क्रीन पे यूज़ हो रहा है तो आप उसको redux के थ्रू मैनेज करेंगे। वो हम इसके बाद में देखेंगे, अभी सिंपल हमने सिर्फ API hit करानी है। तो हम इसका एक्शन का नाम रख लेंगे गेट पोस्ट्स, और इसकी हमें ज़रूरत नहीं, इसकी भी ज़रूरत नहीं, इसकी हमें ज़रूरत है, इसको कट कर लेंगे और यहाँ पे कर देंगे एक्सियोस को गेट। देखिए ये हमें कुछ रिटर्न कराएगा, तो हम इसको रिटर्न कर देते हैं ताकि हमें डेटा मिल पाए। ये मैंने सेव किया, सेव करके अब मैं इसको एक्शन के थ्रू, एक्शन हमारे पास होगा तो हम लिख लेते हैं actions dot get post आया नहीं, ओके हमने पास नहीं किया पोस्ट्स, तो इसको पोस्ट को पास करेंगे यहाँ पे import star as posts from posts, क्योंकि पोस्ट से रिलेटेड काफ़ी सारे एक्शन हो सकते हैं, जैसे पोस्ट क्रिएशन, पोस्ट डिलीशन, तो सारे हम इसी के अंदर वो फंक्शंस बनाएंगे। पोस्ट्स, अब देखते हैं action dot posts get posts आ गया। Then response my all data response get post में जाते हैं, ये वाला कंसोल हटा देते हैं, ये सेव किया और अब हम होम को सेव करेंगे और इसको रिलोड कर देंगे। ये देखें my all data में हमें डेटा मिल चुका है। ये किसके थ्रू मिला है, हमने जो एक्शन डिफाइन किया था। तो इसको हम मोर एक अलग से फंक्शन बनाते हैं या इसी को हम असिंक अवेट के थ्रू भी कॉल कर सकते हैं। तो यहाँ पे हम क्या करेंगे, एक फंक्शन बनाएंगे, कौन सा होगा असिंक, और इसको ऑटोमेटिकली यहाँ पे हो जाएगा कॉल। अब हमें ये चीज़ करने की ज़रूरत नहीं है बार बार, क्योंकि अब हम then और कैच का कम यूज़ करते हैं, तो असिंक अवेट का यूज़ करते हैं, await actions dot get posts, इसमें सारी हमारी पोस्ट आ जाएगी, ऑल पोस्ट्स। देखिए कितने सारे वेज होते हैं API hit कराने के। ये मैंने सेव किया, रिलोड करते हैं। ऑल पोस्ट्स जो आई थी, अगर इसमें ट्राई कैच में रखते हैं हम इसको, अगर एरर हुआ तो एरर रेस्ट एरर। अब ये हमारा गेट पोस्ट का हो गया। अगर मान लिया हमें गेट पोस्ट, पोस्ट कमेंट और पोस्ट वन डिलीट, गाइड देख लेते हैं, डिलीट वाली कोई एपीआई देखते हैं। ओके, ये हमें फर्स्ट पोस्ट डिलीट कर दिए। देखिए resource will not be really updated on the server but it will be faked as if. तो ये इसका हम अगर हम इसमें पोस्ट टू do post में कोई डिलीट करेंगे तो उस पर सर्वर पे कोई इफेक्ट नहीं होगा, बट उसका रिस्पॉन्स आ जाएगा कि हाँ वो सक्सेस हो चुकी है। तो अभी के लिए अब हम क्या करते हैं, जैसे यहाँ पे एक एक्शन बनाएंगे, export function delete post query, ये मैं इसको कॉपी कर लेता हूँ, डिलीट, या इस एक एक्शन बनाते हैं हम, और डिलीट पोस्ट। अभी मैं बहुत ही सिंपल तरीके से आपको बता रहा हूँ, बाद में हम इसको एक अच्छे तरीके से समझेंगे। ये असिंक अवेट का कर लेते हैं, error raised error actions dot delete post. बाद में हम ये भी देखेंगे कि हम किसी पर्टिकुलर पोस्ट पे डिलीट करके उसको रिमूव करेंगे, बहुत ही अच्छे तरीके से इसको बनाएंगे। अभी के लिए मैं सिर्फ आपको बता रहा हूँ कि एपीआई हिट कैसे होते हैं, फटाफट उसको हम कैसे यूज़ करते हैं। डिलीट, ठीक है। अब डिलीट का रिस्पॉन्स देख लेंगे कि क्या रिस्पॉन्स आया। ओके, ये रिस्पॉन्स आया। मैं इसको डिलीट किया, ये देखिए डिलीट का रिस्पॉन्स आया सक्सेस। तो ये फेक एपीआई है। जब भी ये डिलीट का कोई पोस्ट डिलीट करके हम दोबारा अपनी एपीआई को हिट करेंगे तो वो पोस्ट डिलीट हो चुकी होगी। तो ये हमने क्या किया, गेट पोस्ट का करा और डिलीट पोस्ट का करा। गेट पोस्ट में हम इसको पोस्ट कर देते हैं क्योंकि ये टू do है, पोस्ट्स।
ओके, पोस्ट किया, इसको सेव किया, 100 पोस्ट है। बाद में हम इसको एक एक करके डिलीट भी करेंगे। तो अभी क्या करते हैं हम ऐड डिलीट, इसको उड़ा ही देते हैं, हमें इसकी ज़रूरत नहीं। और यहाँ पे एक फ्लैट लिस्ट लेते हैं, फ्लैट लिस्ट में एक एक करके अपनी पोस्ट को रेंडर कराएंगे। तो ये डेटा अभी हम क्या करते हैं, एक स्टेट लेते हैं, const data set data use state empty, data में हमने अपना डेटा पास कर दिया और रेंडर आइटम का एक फंक्शन बनाएंगे, आइटम, इसको मैं उठा देता हूँ। ओके, रेंडर आइटम और इसकी यूज़र आईडी सेम हो सकती है, आईडी के थ्रू उसकी की एक्सट्रैक्टर यूनिक वैल्यू रखेंगे, item item dot ID to string. तो चलिए जब भी इसका रिस्पॉन्स सक्सेस आएगा तो उसकी वैल्यू किस में आती है, रिस्पॉन्स डॉट डेटा में। तो सेट डेटा रिस्पॉन्स डॉट डेटा और इसमें आइटम आएगी, आइटम इंडेक्स, आइटम में बॉडी, टाइटल। ये देखिए हमारा इसका फ्लैट लिस्ट का डेटा यहाँ पे शो हो रहा है। इसको थोड़ा एक कार्ड टाइप बना लेते हैं, box styles dot box view, padding 16, border radius 8 और कंटेनर में पैडिंग हॉरिजॉन्टल दे देते हैं 16 और सेपरेटर आइटम कर देते हैं कंपोनेंट स्टाइल मार्जिन बॉटम 16। ठीक है, इसको थोड़ा सेफ एरिया व्यू भी दे देते हैं, एरिया व्यू।
ठीक है, ये हमारी फ्लैट लिस्ट में जो भी हमारा API का डेटा है वो रेंडर हो रहा है। तो ऐसे ही अब हम जैसे डिलीट पोस्ट का सक्सेस रिस्पॉन्स आएगा तो हम इसमें से वो पोस्ट को डिलीट कर देंगे। तो यहाँ पे हम क्या करते हैं, रिस्पॉन्स में देखते हैं क्या क्या रहा। ID हमने अभी टाइटल दिखाया है और इसकी बॉडी भी दिखाएंगे, यहाँ इसके नीचे कर देते हैं बॉडी, थोड़ा गैप दे देते हैं, टाइटल को थोड़ा हम कर देते हैं bold, font size 16, font weight bold, margin bottom 4। Okay, inline नहीं देते स्टाइलिंग, स्टाइल्स डॉट हेडिंग। ठीक है, हाँ ये थोड़ा आप अच्छा लग रहा है। और साथ में हम यूज़र आईडी भी यहाँ पे प्रिंट कराते हैं, या हेडिंग के आगे हम देख लेते हैं थोड़ा इंडेक्स, ताकि हमें पता लगे कि कौन से इंडेक्स की वैल्यू हमारी डिलीट हुई है। और इसको डॉट कर देते हैं। अब ठीक है, ये सही लग रहा है। इंडेक्स +1 कर देते हैं क्योंकि वरना हमारा इंडेक्स 0 से स्टार्ट होता है। 1 2 3, टेक्स्ट ट्रांसफॉर्म कैपिटलाइज। अब ये बेटर लग रहा है। हमारी जितने भी ये पोस्ट्स आई है वो API के थ्रू आई है। अब हम इस पे क्लिक करके यहाँ पे एक डिलीट का आइकन भी देंगे, लास्ट में दे देते हैं पेस्ट डिलीट स्टाइल देते हैं, जैसे इसको दे दिया बटन स्टाइल, नीचे क्रिएट करती है इसकी स्टाइलिंग, मार्जिन टॉप दे देते हैं थोड़ा 10, अलाइन सेल्फ दे देते हैं फ्लेक्स एंड, बैकग्राउंड कलर दे देते हैं रेड, पैडिंग हॉरिजॉन्टल दे देते हैं 8 और पैडिंग वर्टिकल दे देते हैं 4, बॉर्डर रेडियस दे देते हैं थोड़ा 4। टेक्स्ट का कलर यही रखेंगे, बस एक ही कलर प्रॉप्स देंगे इसमें वाइट। ओके, तो इसके डिलीट करने पे हम ये पर्टिकुलर पोस्ट को डिलीट करेंगे। ये देखिए अभी हम सिर्फ लोकली इसको डिलीट करेंगे, लेकिन लोकली भी डिलीट तब करेंगे जब हमारे डिलीट पोस्ट का रिस्पॉन्स सक्सेस होगा। तो चलिए इसमें डिलीट पोस्ट में देखते हैं इन्होंने क्या भेज रखा है। डिलीट पोस्ट्स, डिलीट वाला मेथड देखते हैं। पोस्ट में 1 इसकी क्या गई है आईडी, तो इसके अंदर हमारी आईडी आ रही है। ये आईडी भेजेंगे उस पोस्ट की और उसको डिलीट कर देंगे। तो चलिए रेंडर आइटम, इस पर एक on delete, on press, on delete, delete post, इसमें क्या जा रही है आइटम डॉट आईडी, इसमें आईडी जाएगी। आईडी हम एज ए क्वेरी पास करेंगे आईडी, और यहाँ पे क्या आने वाली है हमारी आईडी। तो इसको हम बैकस्टिक्स में रैप करेंगे, यहाँ पे हमारी होने वाली है आईडी। तो अभी हम हिट करके देखते हैं, 12 की डिलीट करी, इसका रिस्पॉन्स देखते हैं, सक्सेस आया, स्टेटस रिस्पॉन्स। तो हम अब इसको लोकली भी डिलीट करने वाले हैं। लोकली डिलीट कैसे करेंगे, यहाँ पे फिल्टर फंक्शन का यूज़ करेंगे। लेट मोडी या लेट मॉडिफाई, पहले क्लोन कर लेते हैं। Let array data array dot filter modify array, कंडीशन लगा देते हैं if val dot ID not equal to equal to ID, उस केस में रिटर्न करा देंगे और अपडेट जो भी हमें रिटर्न मॉडिफाई एरे ये अपडेट हो जाएगा। तो चलिए जैसे कि मैं ऊपर के ये वाली डिलीट करता हूँ, ये हुआ नहीं, modify array is not define. Okay, अब देखते हैं 2 पे किया, ये देखिए 2 वाला ये उड़ चुका है, 3 को डिलीट करते हैं, ये देखिए 3 भी डिलीट हो चुका है। तो हम यहाँ पे क्या करेंगे, इंडेक्स नहीं दिखाएंगे क्योंकि हमें ऐसा लग रहा है कि हमारी डिलीट नहीं हो रही है। तो यहाँ पे हम दिखाएंगे item.id। ये देखिए 2 की होगी डिलीट, 4 किया, 4 भी डिलीट हुआ। ये हमने डिलीट कब करा रहे हैं, जब हमारा API का रिस्पॉन्स सक्सेस आ रहा है। तो सक्सेस आ रहा है या डिलीट हो रहा है, जिसका भी हम इनके जो हमने यहाँ पे मेथड्स बनाए हैं, डिलीट, गेट, पोस्ट, अगर हमें हेडर भेजना हुआ, उन सब का एक कॉमन फंक्शन भी हम यहाँ पे क्रिएट कर सकते हैं। वो मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में बताऊंगा। तो आज की वीडियो में बस इतना ही, अब हम नेक्स्ट वीडियो में मिलेंगे। तो चलिए guys, bye bye and take care.